विधानसभा में आज लोकतंत्र प्रहरियों की सम्मान राशि बंद करने का मामला गूंजा और इस मुद्दे पर कुछ देर के लिए हंगामा भी हुआ। विपक्ष के नेता जयराम ठाकुर ने प्रश्नकाल के बाद पॉइंट ऑफ ऑर्डर के माध्यम से ये मामला उठाया और सरकार से जानना चाहा कि लोकतंत्र प्रहरियों की सम्मान राशि कब बहाल की जा रही है। विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने विपक्ष को ये मामला उठाने की अनुमति नहीं दी तो सदन में कुछ देर के लिए हंगामे की स्थिति पैदा हो गई और दोनों ओर से खूब हो हल्ला हुआ। बाद में अध्यक्ष ने ये मामला उठाने की अनुमति दे दी। जयराम ठाकुर ने कहा कि लोकतंत्र के लिए लड़ाई लड़ने वाले नेताओं को आपातकाल के दौरान जेल में डाला गया और उन पर मीसा जैसा सख्त कानून लगाया गया। उन्होंने कहा कि हिमाचल में भी बड़ी संख्या में लोग जेल में रखे गए। जयराम ठाकुर ने कहा कि पूर्व भाजपा सरकार ने इन लोकतंत्र प्रहरियों को सम्मान देने के लिए ही सदन में विधेयक लाकर उसे कानून बनाया। प्रदेश में लोकतंत्र प्रहरियों की संख्या 80 से भी कम है और इन्हें बीस हजार व बारह हजार रुपए से भी कम की नाममात्र राशि दी जा रही थी। संसदीय कार्य मंत्री हर्षवर्धन चौहान ने विपक्ष द्वारा उठाए गए इस मुद्दे को अव्यवहारिक करार दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार ने इस बिल को वापस ले लिया है क्योंकि ये पूरी तरह से राजनीतिक था। हर्षवर्धन चौहान ने कहा कि इस बिल से केवल राजनीतिक लोगों को ही लाभ मिला है और इसमें पूर्व मंत्री व विधायक तक शामिल थे। उन्होंने कहा कि इस बिल का आम जनता से कोई लेना देना नहीं था।